और नामर्द मॉप निपुन्सक आद्वी का ये कंट्री है जहां पर एक मर्द पैदा नहीं हुआ भरस्ताचार को रोकनी है अजब कि घरीबी का सबसे बड़ा कारण भरस्ताचार है अब सरबादी बन जाइए आप भी कल्मुक मंत्री और प्रणान मंत्री है अब जो लोग पपू यादव के बारे में बात करते हैं कि पपू यादव को मोका क्यों नहीं मिला इसलिए कि पपू यादव दोगला ही नमस्कार आप देख रहें निवस्वर नेशन मैं हूँ आपके साथ कमलेश पपू यादव ने कहा है कि देश में जिस तरह से भरस्ताचार है इसको कोई खत्म नहीं कर सकता वहीं उन्होंने ने कहा है कि देश में जो गरीबी है इसको लेकर करके जो है शिक्षा और चिकिस्था जिस तरह से महांगा हुआ है वह दिन बाद दिन गरीबी बढ़ाती जाएगी और मुखमंतरी बनने के बाद पर उन्होंने क्या कुछ अहा है छो हेल्थ और एजूकेशन इतना महगा हो चुका है कि हम दीनों दीन गरीब होते जा रहे हैं आप मुखमंत्री बने का फर्मूला बता रहे थे तो आखिर पपो यादब जी तो फर्मूला क्यों नहीं करते और बद या मैंने इनको कहा मैंने हमसे उन्होंने पूचा मैंने कहा कि इन्होंने पूचा कैसे हैं हमने का मुखमंत्री या पॉलिटिक्स्म कल चल बल आप आज दोगला पनी आप कर लिए अब सरबादी बन जाइए आप भी कल मुखमंत्री और प्रधान मंत्री हैं अब जो लोग पपू यादब के बारे में बात करते हैं कि पपू यादब को मुखा क्यों नहीं मिला काही नहीं मिला इसलिए कि पपू यादब ढौगला भी कर लेते हैं अब छेत्रिया पार्टी को लगता कि पपू यादब का ओड़ा इतना बड़ा है कि कर हम ही लोग वाँ छुटका में जितना नेता है खतम नहीं हो जाए बड़ी पार्टी दोई है कॉंग्रेस और बीजेपी तो आप हमको बताईएगा न भाई पप्पु यादब को फर्मुला आप कैसे बताईएगा कि आपके यह हम इंडिपेंडेंडेंट अडिया सभी लोग जीते हैं यह फर्मुला तो नरंदर मोदी जी कई बार चेंज किये हैं अभी सिंदे से ले करके सब कॉंग्रेसी को लाला करके कॉंग्रेस युख्ध भारत कॉंग्रेस मुख्ध भारत नहीं कॉंग्रेस युख्ध भारत बीजेपी सब कॉंग्रेसी को ला करके सब जगह बठाया है अधा कॉंग्रेसी है एक आदमी किसी ने पूचा कि बहुत पहले कि आप कॉंग्रेस में क्यों है कल के कॉंग्र सिपीनिस्टर मुक्मंत्री हो सकते हैं तो हम दोगला जब तक नहीं बने कि नहीं तक ओर क्या बनना जोड को गना जोड़ी दोगला बनना जोड़ी कएगा तो एक बालेंगे देखेंगे क्या होता है